हेलो गाइस, आपका स्वागत है एक नई वीडियो के साथ हमारे चैनल सब जीरो गेमिंग पर। आज हम लेकर आए हैं आईपीएल से जुड़ी लेटेस्ट खबरें, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं RCB VS KKR MATCH की, जो कि खेला गया था चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में। कोलकाता के कप्तान श्रेयस अय्यर ने टॉस जीतकर गेंदबाजी चुनने का फैसला लिया। आरसीबी पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ बयासी रन बनाए, छह विकेट के नुकसान पर। विराट कोहली रहे आरसीबी की तरफ से टॉप स्कोरर, जिन्होंने बनाए 83 रन 59 बॉल्स पर। कोलकाता चेस करते हुए काफ़ी आराम से 16.5 ओवर में ही जीत गया, 19 बॉल शेष रहते। प्लेयर ऑफ द मैच की बात करें तो Sunil Narine बने प्लेयर ऑफ द मैच, जिन्होंने बहुत ही शानदार ऑलराउंड परफॉर्मेंस दिखाया। सबसे पहले गेंदबाजी करते हुए उन्होंने एक विकेट ली और काफ़ी इकोनॉमिकल रहे। फिर जब बल्लेबाजी की बारी आई तो ओपनिंग आए Sunil Narine, जिन्होंने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए आरसीबी के यहाँ पे सारे गेम प्लान खराब कर दिए। उन्होंने बनाए सैंतालीस रन मात्र 22 गेंदों में। कोलकाता की इस बड़ी जीत के बाद पॉइंट्स टेबल में काफ़ी बड़ी हलचल हमें नजर आई। बात करें टॉप पर अभी भी सीएसके बरकरार और कल की काफ़ी बड़ी यहाँ पर और काफ़ी शानदार जीत के बाद कोलकाता पहुंच गई है दूसरे स्थान पर और आरसीबी को काफ़ी बड़ा डेंट लगा है। आरसीबी काफ़ी बड़ी हार के बाद अब छठे पोजीशन पर पहुंचती हुई नजर आ रही है। तीन मुकाबलों में आरसीबी के पास सिर्फ एक ही जीत है और वो भी कोई काफ़ी बड़े मार्जिन से नहीं थी, तो आरसीबी के लिए यहाँ पर काफ़ी सोच विचार करना पड़ेगा उनको। अब बात कर लेते हैं ऑरेंज कैप की। तो ऑरेंज कैप पे कल शानदार बल्लेबाजी के बाद में विराट कोहली ऑरेंज कैप के हकदार बन गए हैं। विराट कोहली के एक सौ इक्यासी रन है तीन पारियों में। दूसरे स्थान पर यहाँ पर हेनरी क्लासेन जिनके हैं एक सौ तैंतालीस रन और तीसरे पोजीशन पर है राजस्थान रॉयल्स के रियान पराग जिनके हैं एक सौ सत्ताईस रन। पर्पल कैप की बात करें तो मुस्तफिजुर रहमान अभी भी पर्पल कैप होल्डर छह विकेट के साथ दूसरे पोजीशन पर पहुंच गए हैं हर्षित राणा जिनके हैं पांच विकेट्स और तीसरे पोजीशन पर आंद्रे रसल जो कि है रसल मसल, उनके हैं चार विकेट्स। आरसीबी की इस काफ़ी करारी हार के बाद में विराट कोहली की बहुत ज़्यादा जमकर ट्रोलिंग हुई। विराट कोहली को कहा गया कि आप हैं हार के जिम्मेदार। विराट कोहली की पारी को बहुत ही सेल्फिश बताया उनके फैंस ने और उनके ट्रोलर्स ने। कहा कि विराट कोहली खुद के लिए खेलते हैं, इतना धीमा खेलने की क्या ज़रूरत थी। जब कोलकाता बल्लेबाजी करने आई तो उन्होंने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करी।
RCB batting
तो इसके जवाब में Faf du Plessis और वेंकटेश अय्यर ने कहा कि पहली पारी में पिच थोड़ी सी धीमी थी, लेकिन दूसरी पारी में ड्यू के कारण पिच पर से बॉल अच्छी आ रही थी और शॉट्स मारने में काफ़ी आसानी थी।
I do believe it could have been much better. Even local forms are fun games. I play these kind of games.
कल के मैच में काफ़ी शॉकिंग इंसिडेंट हमें देखने को मिला। आरसीबी जब पहले बल्लेबाजी कर रही थी तो सोलहवें ओवर में टाइम आउट के बाद में जनता को कुछ ऐसा देखने को मिला जिसको देखकर वो काफ़ी शॉक हो गए।
There's one many people
जी हाँ, गौतम गंभीर और विराट कोहली एक दूसरे से गले मिलते हुए नजर आए, हंस रहे थे दोनों एक साथ, बात कर रहे थे। मुझे लग रहा है शायद गौतम गंभीर विराट कोहली की शानदार पारी के लिए उन्हें बधाई दे रहे थे।
getting to play this.
और काफ़ी अच्छा माहौल दोनों के बीच में, जिसको देखकर काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो ये थे कुछ नए आईपीएल अपडेट्स। ऐसे ही मज़ेदार और चटपटी आईपीएल अपडेट्स के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल नोटिफिकेशन को दबाना भी ना भूलें ताकि आप हमारी लेटेस्ट अपडेट्स को मिस ना कर सकें। जय हिंद, जय भारत।